बिजली बिल की दरों में व्रधी और लगातार हो रही है बिजली कटोती की विरोध में सरगुजा और सेतापूर में कॉंग्रेस कमेटी की द्वारा हाथों में बिजली कटोती बंद करो बिजली दर कम करो की तक्तिया लेकर प्रदर्शन रैली निकाल कर नारेबाजी करती निग्यापन सोपा है कॉंग्रेस के नेताव ने कहा कि भाजपा सरकार पूरे समय बिजली नहीं दे पा रही और उपर से सरकार ने बिजली के दामों में भी बढ़ोतरी की है जो कि जनता पर अत्याचार है साथ ही कहा कि प्रदेश की जनता महंगाई से पीडित है और इस दश समस्या आप अभी देख सकते हैं कि जब से भाजपा की सरकार बनी है जैसा सरकार अभी बोल रहे हैं ये फालराइट अब धाया का मिध्राइ बढ़ा समय स्कुर्प भाई jus? करो दीखिया, को सरकार में विजली बाटैंकर तूस्में ऎगई प्र दूसरा समस्या आगी है इसके समन्मन में हम लूग आज राज व्यामपी अज अगर सरकार की नहीं पुलती है उन्हा हम लोग उग्रांदोलन करेंगे और आगे चक्का जाम भी करेंगे प्रदर्सन करेंगे 36 गड़ में कांग्रेश की सरकार थी 36 गड़ के जनता को हाब बिजली भी लाता था चांग्रेश की सरकार चली गए भाजबाए की सरकार आई खाब बिजली बल आता था उसको समाप्त कर दिया गया और 20 परसेंट बिजली बल बभत्री कर दिया और इसके साथ ही साथ पूरे सीतापूर में ही पूरे 36 गड़ में इसी हालत है कभी भी बिजली काट दे रहे हैं सुबह कट रहा है तो साम को कट रहा है तो रागवर नहीं आ रहा है किसां लोगों का क्टी का समय है पूरे किसान लोग 36 गड़ पूरे । श्रीष गड़ के पूरे किसान चटी सवच सान हैं और बहुत अधिक प स्विजाटिए के आऊवान पर लेस कमिटी के पिजला कारेस कमिटी के निदेस पर Såithapur बला का लेस कमिटी में आज इस समाश करेंगे तो सीटापूर के कांग्रेस कारकरता कांग्रेस पार्टी उसका पूर्जो और विरोध करेगा आज हम संकेतिक परदर्शन किया हैं आगे हम चक्का जाम भी करेंगे जब तक कांग्रेस कमीटी के दौर एक आओधन दिया गया है इसमने विजली कटोटी और विजली Ausdari की बात कहते हुए आओधन महामायम राजिपाल महुदय नाम से दिया गया है आओधन प्राप किया गया है इसको उजीत मार्द्यम से राजिपाल महुदय तक प्रोजा लेगा